किताबे ग्यान का सागर लिए होती हैं, बड़े बड़े दार्शनिकों के विचार भी किताव के माध्यम से ही सबने पढ़े हैं। अगर किताबें ना होती तो ग्यान का संचे होना मुश्किल हो जाता जीवन के कई पहलियों पर किताबें आपको सिख्षा देती नजर आती है इसी कड़ी में छोटे से शहर चलोसी के रहने वाले सचिन ने एक किताब लिखी है जिसका नाम है Struggle of Life ये किताब इन दिनों काफी सरा ही जा रही है ये कहानी छोटे शहर की महपत और छोटे शहर की सपनों के बारे में है ये कहानी इस बात को कहती है कि गरीवी की लहरे जब अपने उफान पर आती है तो जिन्देगी की लस्थे में किनोरे वाले सपने और प्यार की पेच्चे मकान अक्सर बैजाया करते हैं और छोटे शहर की महपत और छोटे शहर की सपने अक्सर धुमिलो जाया करते हैं और यह एक ऐसी situation पर पहुसती है इस किताब की कहानी जब छोटे शहर का लड़का बड़े शहर में अपने सपनों को पूरा करने को लिए निकलता है तो करियर, लव और ड्रीम या सपने और करियर में से किसी एक को चुनने का उसको मौका मिलता है और तब प्रदेश की तथाकथित राजनीती किस तरह उसकी जिंदगी में अपना रोल प्ले करती है उसकी कहानी इस किताब में है और छोटे शहर के सपनों को छोटे शहर की मौबदों को ये पोड़े करती है सचिन ने बताया कि ये किताब Amazon पर उपलब्ध है लेखक सचिन की माने तो इस किताब में एक छोटे शहर के लड़के की कहानी है जो बड़े शहर में पहुचकर प्यार, सपने और करियर के चकर में फस्ता है साथ ही राजनीती उसके जीवन में हाहाकार मचाती है ये इन ही का मिश्टल है उन सपनों में या जो आपके टार्गेट्स हैं उनके लिए पॉलिटिक्स किस तरह रोल प्ले कर जाती है चाहते हुए भी और ना चाहते हुए भी इसका साक्षा उधरान इस किताब में है बहुत ही ज़्यादा लाइफ बुक है बहुत ज़्यादा life इस किताब में है ये एक theory नहीं है मतलब जो बात कहकर निकल जाएं वो नहीं है ये किताब practical है जो एक आम जिन्दगी से जोड़कर रखती है वो कहानी का portrait इस किताब में ने करने के बोश्ची है पब्लिक टीवी के माध्यम से मैं युवाओं को ये message देना चाहता हूँ दरसर दो message देना चाहता हूँ पहला तो ये कि कभी कभी क्या होता है कि आप बले ही मंजिल में आप जो परचे हूँ तो अगर आप उस मंजिल तक का कुछ रास्ता तै कर चुके हैं तो पीचे से जो आपकी युवाओं नहीं आ रही है जो आपके फॉल्वार्स आ रहे हैं या जो आपके छोटे भाई वहन आ रहे हैं उनको कम से कम उन रास्तों के बारे में बता सकते हैं कि आने वाला रास्ता इस तरीके का है मनजिल की तो शायद मुझे भी नहीं खबर हो पर रास्तों का मुझे पता है तो मैं उनको रास्ता बता सकता हूं कि ये रास्ता है अब आपको अपनी सोच और समझने की शक्ती के हिज़ाब से उस रास्ते पर चलना है तो पहला तो ये कि करियर और ड्रीम को पाने के लिए आपको किस तरह की जद्व जहद बड़े शहरों में पहुचने के लिए करने पड़ती है और दूसरा ये कि इंजिनियरिंग, डॉक्टरी, सीए और तदा कते जो करियर आप्शन्स हैं उनके अलावा राइटिंग, हमें से कितने लोग हैं जो अच्छे-ची पोईट्री लिखते हैं, गजल्स लिखते हैं, कहानिया लिखते हैं लेकिन हम उस तैलेंट को बहार नहीं लापा रहे हैं जो लिखना पसंद करते हैं, जो लिखने की जिनमें कुवत है और जो लिखना चाहते हैं, वो इस किताब के माद्यम से एक अपनी स्टोरी लाइन तियार कर सकते हैं वो भी वुचाहे गज़त का संग्रए हो, कभिताओं का संग्रए हो या कहानी का संग्रए हो, उससे समधित पुस्तक वो भी निकाल सकते हैं कि किस तरीके से जो आपके ख्यालात हैं, जो आपके जहन में उत्थाफटक है उसको कैसे पैन और पैंसिल के जरीए कावज पे उताया जा सकता है वो इस किताब से सीखा जा सकता है